गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम PHYSICS चैप्टर सेकेंड मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार का पार्ट फर्स्ट का अध्ययन करेंगे। इसमें हम सबसे पहला प्रश्न पढ़ेंगे, मानव नेत्र क्या है, ठीक, और मानव नेत्र के भाग कौन-कौन से होते हैं, ठीक, और ठीक चित्र पढ़ेंगे और आगे आ, कुछ दोष पढ़ेंगे, ठीक। तो देखते हैं सबसे पहली हेडिंग मानव नेत्र। ठीक, मानव नेत्र क्या है तो हम लिखेंगे इसके अंदर, यह एक अत्यंत मूल्यवान एवं सुग्राही ज्ञानेंद्रिय है। ठीक, मानव नेत्र क्या है, एक अत्यंत मूल्यवान एवं सुग्राही ज्ञानेंद्रिय है। ठीक, यह हमें इस अद्भुत संसार तथा हमारे चारों ओर के रंगों को देखने योग्य बनाता है। ठीक, मानव नेत्र क्या है तो बता देना कि एक ज्ञानेंद्रिय है, ठीक है, जो कि हम हमें क्या करता है कि चारों ओर के रंगों को देखने योग्य बनाता है। ठीक, फिर देखें दूसरा, फिर इसी में है, यह नेत्र गोलक में स्थित होते हैं। ठीक, यह नेत्र गोलक में स्थित होते हैं। ठीक, नेत्र गोलक का व्यास लगभग दो दशमलव तीन सेंटीमीटर होता है। ठीक है, मानव नेत्र का जो आ, क्या होता है, आकार होता है, वो क्या होता है, गोल होता है। ठीक, तो ये कह रहा है कि यह नेत्र गोलक में स्थित होते हैं। नेत्र गोलक का व्यास लगभग दो दशमलव तीन सेंटीमीटर होता है। फिर देखें आगे हेडिंग डाली, मानव नेत्र के विभिन्न भाग एवं उनके कार्य। ठीक है, तो अब ये इसी में है, तो क्या है, ठीक है, डालना है मानव नेत्र के विभिन्न भाग एवं उनके कार्य। ठीक है, आपका लॉन्ग प्रश्न होता है। तो देखिए सबसे पहले श्वेत मंडल, जिसको क्या बोलते हैं, कार्निया। ठीक, तो हम कार्निया के विषय में पढ़ें, कार्निया है क्या। देखिए यहाँ नेत्र के अग्रभाग पर एक पारदर्शी झिल्ली है। ठीक, चित्र में आपको आगे दिखेगा कार्निया कहाँ पर बनी है। तो देखिए इसमें क्या कह रहा है कि यह नेत्र के अग्रभाग पर एक पारदर्शी झिल्ली है। कार्निया क्या है, एक पारदर्शी झिल्ली है। ठीक, नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कार्निया के बाहरी पृष्ठ पर होता है। ठीक, क्या करता है कि नेत्र में प्रवेश करने वाली प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कार्निया के बाहरी पृष्ठ पर होता है। ठीक, फिर देखिए लेंस इसी में, ठीक, तो यह एक उत्तल लेंस है जो प्रकाश को, ठीक, नेत्र लेंस है ये आपका, हेडिंग डाल लेनी नेत्र लेंस। फिर क्या है, यह एक उत्तल लेंस है, ठीक, जो प्रकाश को रेटिना पर अभिसरित करता है। यह एक रेशेदार, ठीक, यह एक रेशेदार पदार्थ का बना होता है। लेंस केवल विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को रेटिना पर फोकसित करने के लिए, ठीक, आवश्यक फोकस दूरी में सूक्ष्म समायोजन करता है। ठीक, तो क्या करता है कि जो नेत्र लेंस होता है वो उत्तल लेंस है, ठीक है, और ये उत्तल लेंस है और ये क्या करता है कि प्रकाश को रेटिना पर अभिसरित करता है। ठीक है, प्रकाश को रेटिना पर क्या करता है, अभिसरित करता है, फैलाता है। ठीक, क्या करता है? यह एक रेशेदार पदार्थ का बना होता है। लेंस केवल विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को रेटिना पर फोकसित करने के लिए आवश्यक फोकस दूरी में सूक्ष्म समायोजन करता है। फिर देखिए अगला इसी में परितारिका हेडिंग डालनी है। परितारिका क्या है? कार्निया के पीछे एक गहरा पेशीय डायफ्राम होता है, ठीक। कार्निया के पीछे एक गहरा पेशीय डायफ्राम होता है, ठीक, जो पुतली के आकार को नियंत्रित करता है, ठीक। परितारिका क्या है? तो जो पुतली के आकार को नियंत्रित करता है। फिर आप देखिए पुतली हेडिंग डाल लेनी है, ठीक है। तो पुतली क्या है? पुतली आंख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है। पुतली क्या करता है? तो पुतली जो आंख में प्रवेश करने वाले जो प्रकाश हमारे आंख में प्रवेश करता है उसकी मात्रा को क्या करता है? नियंत्रित करता है, ठीक। रेटिना, इसके बाद हेडिंग है, तो ये क्या है? यह एक कोमल सूक्ष्म झिल्ली है जिसमें प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं अधिक अधिक संख्या में पाई जाती हैं। प्रदीप्त होने पर प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं सक्रिय हो जाती हैं तथा विद्युत सिग्नल पैदा करती हैं। ये सिग्नल द्रंग दृक तंत्रिकाओं द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचा दिए जाते हैं, ठीक। मस्तिष्क इन सिग्नलों की व्याख्या करता है और हम वस्तुओं को देख पाते हैं, ठीक। तो रेटिना का क्या काम है? तो रेटिना एक कोमल, बताना कि एक कोमल सूक्ष्म झिल्ली है रेटिना, और ये प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं अधिक संख्या में पाई जाती हैं, ठीक। प्रदीप्त होने पर प्रकाश सुग्राही कोशिकाएं सक्रिय हो जाती हैं तथा विद्युत सिग्नल पैदा करती हैं। ये जो सिग्नल होते हैं दृक तंत्रिकाओं द्वारा मस्तिष्क तक पहुंचा दिए जाते हैं, ठीक। और मस्तिष्क इन सिग्नलों की व्याख्या करते हैं और हम वस्तुओं को देख पाते हैं, ठीक। तो अब ये आपको चित्र बनाना है, ठीक है। ये किसका चित्र है? मानव नेत्र है। मानव नेत्र में भाग दिए हैं, तो ये देखेंगे इसमें क्रिस्टलीय लेंस दिया है, ये उत्तल लेंस है आपका, ठीक है। तो जो ये लेंस है आपका कैसे है? उत्तल लेंस है, ठीक है। आपकी हेडिंग थी। और ये श्वेत मंडल को कार्निया बोलते हैं, जो ये आपका व्हाइट, जो इसमें तीर का निशान आप वहाँ पर दिख रहा होगा, श्वेत मंडल जो व्हाइट व्हाइट है, तो ये क्या है? ये आपकी कार्निया है, ठीक है। और देखिए इसके अंदर जो गई ये क्या है? पुतली है, ठीक है। तो हर जगह आपको इसमें दिख रहा है। और देखिए इसी में क्या है? ये परितारिका है, ठीक। फिर देखें ऊपर दिया नेत्रोद, ठीक है। तो ये जो आपकी लेंस जो बीच में रखा है, तो दोनों की दोनों और जो आपका कलर रेड रेड में दिख रहा है, ठीक, ये क्या है? नेत्रोद है, ठीक। आप देखिए आगे इधर आपको दिख रहा है क्या? ये दृष्टि पटल है, ठीक है। इसको बोलेंगे दृष्टि पटल, जो पूरा ये है, ठीक। इसके बाद जो ठीक है, ये आपका जो पीला पीला ठीक दिया है, ये क्या है? दृक तंत्रिकाएं, ये जो आपकी बनी है ये तंत्रिकाएं हैं, दृक तंत्रिकाएं, ठीक। फिर देखिए पचमाभी पेशियां, ठीक, ये क्या है? पचमाभी पीछे की जो रेटिन क्या बना है ये आपका लेंस है, लेंस के जो ये पीछे पेशियां दी हुई हैं ये आपकी पचमाभी पेशियां हैं, ठीक। तो ये आपको चित्र बना लेना है, ठीक, और इसी तरह कलर भी कर लेना है, ठीक।
तो आपको समझ में आ जाएगा नेत्र। अब देखें आगे, ठीक, अगली हेडिंग है दूर बिंदु। तो दूर बिंदु क्या है? तो हम पढ़ेंगे वह दूरतम बिंदु जिस तक कोई नेत्र वस्तुओं को सुस्पष्ट देख सकता है, नेत्र का दूर बिंदु कहलाता है। ठीक, वह दूरतम बिंदु जिस तक कोई नेत्र वस्तुओं को सुस्पष्ट देख सकता है, नेत्र का दूर बिंदु कहलाता है। सामान्य नेत्र के लिए यह अनंत दूरी पर होता है। ठीक, दूर बिंदु क्या होता है? सामान्य नेत्र के लिए यह अनंत दूरी पर होता है। निकट बिंदु देखें क्या है, वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी कोई वस्तु बिना तनाव के अत्यधिक स्पष्ट देखी जा सकती है, उसे नेत्र का निकट बिंदु कहते हैं। ठीक है, निकट बिंदु बताएंगे क्या है, तो वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी कोई वस्तु बिना तनाव के अत्यधिक अत्यधिक स्पष्ट देखी जा सकती है, उसे नेत्र का निकट बिंदु कहते हैं। ठीक है, और अब इसी में है क्या, किसी सामान्य दृष्टि के कारण वयस्क के लिए निकट बिंदु आंख से लगभग 25 सेंटीमीटर की दूरी पर होता है, इसे सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी भी कहते हैं। ठीक, फिर देखें आगे, फिर अगली हेडिंग है हमारी समंजन क्षमता। तो समंजन क्षमता क्या है, तो इसमें पढ़ेंगे हम अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, समंजन कहलाती है। ठीक, लेंस की वक्रता पक्ष्माभी पेशियों द्वारा नियंत्रित की जाती है। तो क्या है समंजन क्षमता, हमें बताना है, तो हम इसमें लिखेंगे अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, समंजन कहलाती है। लेंस की वक्रता पक्ष्माभी पेशियों द्वारा नियंत्रित की जाती है। पक्ष्माभी पेशियां क्या होती हैं, देखिए शिथिल होती हैं, लेंस पतला होता है पक्ष्माभी पेशियों का और फोकस दूरी बढ़ जाती है। ठीक, फिर देखेंगे पक्ष्माभी पेशियां क्या है, आगे देखेंगे क्या है, सिकुड़ती हैं, फिर क्या होता है, लेंस मोटा हो जाता है और क्या होता है, फोकस दूरी कम हो जाती है। तो ये आपको कर लेना है। ठीक, इसके बाद हेडिंग डालनी है दृष्टि, ठीक, दृष्टि दोष तथा उनका संशोधन। ठीक है, तो दृष्टि दोष तथा उनका संशोधन में हम हेडिंग डालेंगे अंदर, ठीक, मोतियाबिंद। तो मोतियाबिंद क्या है, देखें पढ़ेंगे इसके अंदर। अधिक उम्र के कुछ व्यक्तियों के नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस दूधिया तथा धुंधला हो जाता है, इस स्थिति को मोतियाबिंद कहते हैं। इसके कारण नेत्र की दृष्टि में कमी या पूर्ण रूप से दृष्टि क्षय हो जाती है। फिर देखें क्या इसी में मोतियाबिंद की शल्य चिकित्सा के बाद दृष्टि का वापस लौटना संभव होता है। ठीक है, तो क्या होता है, शल्य चिकित्सा होती है तो इसके बाद क्या होता है, दृष्टि का वापस लौटना संभव होता है।
ठीक, अब देखें निकट दृष्टि दोष क्या है। तो इस दो, आपने इसमें देखिए क्या है, इस दोष में व्यक्ति निकट रखी वस्तुओं को तो स्पष्ट देख सकता है, परंतु दूर रखी वस्तुओं को वह सुस्पष्ट नहीं देख पाता है। ठीक, निकट दृष्टि दोष क्या है, इस दोष में जो व्यक्ति व्यक्ति जो क्या होता है, व्यक्ति व्यक्ति को ये दोष होता है निकट दृष्टि दोष। तो इसकी पहचान हम कैसे करते हैं कि इस दोष में व्यक्ति निकट रखी वस्तुओं को तो स्पष्ट देख सकता है, परंतु दूर रखी वस्तुओं को वह सुस्पष्ट नहीं देख पाता। तो ऐसे दोष युक्त व्यक्ति का दूर बिंदु अनंत पर ना होकर नेत्र के पास आ जाता है। ठीक, दोष उत्पन्न होने के कारण क्या है? तो नंबर एक, अभिनेत्र लेंस की वक्रता का अत्यधिक होना। ठीक, दूसरा क्या है, नेत्र गोलक का लंबा हो जाना। ठीक, तो ये बता देना है। फिर देखिए आगे निवारण इसका करना है। तो निवारण करने के लिए क्या होता है, इस दोष को किसी उपयुक्त क्षमता के अवतल लेंस के उपयोग द्वारा संशोधित किया जा सकता है। ठीक, तो निकट दृष्टि दोष को अवतल लेंस के उपयोग द्वारा संशो-, संशोधित किया जा सकता है। फिर देखिए आपको ये चित्र बनाना है, ये चित्र आपका दिख रहा है, इसमें क्या है, निकट दृष्टि दोष युक्त नेत्र का दूर बिंदु। ठीक, इस चित्र को बना लेना है। फिर इसके आगे ये देखिए दूसरा चित्र दिया है, ठीक, इसको भी बनाना है। इसमें क्या है, निकट दृष्टि दोष युक्त नेत्र। ठीक, इसको भी बना लेना है। फिर इसके बाद देखिए अब जब अवतल लेंस लगाएंगे तो संशोधन हो रहा है, तो वो वाला चित्र। ठीक है, अब इसमें इस चित्र, इसमें लेंस लग गया है, कौन सा, अवतल लेंस, निकट दृष्टि दोष का संशोधन। ठीक, तो इस चित्र को आपको इसी कलर, इसी तरह कलर कर लेना है। ठीक है, और चित्र को बना लेना है। ठीक, इसके बाद देखिए आगे, ठीक, अगला क्वेश्चन है आपका दीर्घ दृष्टि दोष। ठीक, तो हम पढ़ेंगे दीर्घ दृष्टि दोष क्या है। तो दीर्घ दृष्टि दोष युक्त कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को तो स्पष्ट देख सकता है, इसी को क्या कहते हैं, दूर दृष्टि दोष। ठीक, तो देखिए हम क्या पढ़ेंगे, दीर्घ दृष्टि दोष युक्त कोई व्यक्ति दूर की वस्तुओं को तो स्पष्ट देख सकता है, परंतु निकट रखी वस्तुओं को सुस्पष्ट नहीं देख पाता है। ऐसे दोषयुक्त व्यक्ति का निकट बिंदु सामान्य निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर से दूर हट जाता है। दोष उत्पन्न होने के कारण क्या है तो बताएंगे, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी का अत्यधिक हो जाना, नेत्र गोलक का छोटा हो जाना। ठीक है, फिर देखिए निवारण क्या है, तो निवारण में लिखेंगे इस दोष को उपयुक्त क्षमता के उत्तल लेंस का इस्तेमाल करके संशोधित किया जा सकता है। ठीक है, अब इसके बाद चित्र बनाना है। देखिए क्या है, दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र का, ठीक, निकट बिंदु। इसके बाद अगला चित्र बनाना है, तो अगला चित्र क्या है, दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र है ये आपका। ठीक है, और ये क्या है, दीर्घ दृष्टि दोष का संशोधन। तो अब इसमें क्या लग गया है, इसमें उत्तल लेंस का, ठीक है, चित्र में, ठीक है, आप देखिए इसमें लग गया है। ठीक, तो क्या हो गया, संशोधन हुआ है, दीर्घ दृष्टि दोष का संशोधन हुआ है। ठीक, लेंस लगा के। तो आप देखें आगे, इन चित्रों को भी बना लेना है और कलर इसी तरह कर लेना है, ठीक। फिर देखें आगे, हेडिंग अगली है जरा दूरदृष्टिता। तो जरा दूरदृष्टिता क्या है? ठीक, आयु में वृद्धि होने के साथ साथ मानव नेत्र में समंजन क्षमता घट जाती है। ठीक, अधिकांश व्यक्तियों का निकट बिंदु दूर हट जाता है, इस दोष को जरा दूरदृष्टिता कहते हैं। क्या है कि आयु में वृद्धि होने के साथ साथ मानव नेत्र में समंजन क्षमता घट जाती है, ठीक। फिर अधिकांश व्यक्तियों का निकट बिंदु दूर हट जाता है, इस दोष को जरा दूरदृष्टिता कहते हैं। कारण क्या है? या पचमाभी पेशियों के धीरे धीरे दुर्बल होने तथा क्रिस्टलीय लेंस के लचीलेपन लचीलेपन में कमी आने के कारण उत्पन्न होता है। निवारण क्या है? तो बताना है कि उत्तल लेंस के प्रयोग से इसका निवारण हो जाता है। और क्या है, कभी कभी किसी व्यक्ति के नेत्र में दोनों ही प्रकार के दोष, निकट दृष्टि तथा दूरदृष्टि दोष होते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए प्रायः द्विफोकसी लेंसों की आवश्यकता होती है। ऊपरी भाग अवतल लेंस और निचला भाग उत्तल लेंस होता है, ठीक। तो क्या है कि उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है निवारण के लिए। और कभी-कभी होता है कि व्यक्ति में दोनों प्रकार के दोष होते हैं, ठीक, निकट भी होता है और दूर भी होता है, तो क्या कर किया जाता है उसके लिए, तो जो ऐसे व्यक्ति होते हैं उनके लिए द्विफोकसी लेंसों की आवश्यकता होती है। ऊपर वाला भाग अवतल कर दिया जाता है, अवतल लेंस, और निचला भाग उत्तल लेंस, तो इससे निवारण हो जाता है, ठीक। इसके बाद देखिए अगली हेडिंग क्या है, दोनों नेत्रों का सिर पर सामने की ओर स्थित होने का लाभ क्या है, ठीक। तो क्या लिखेंगे, इसमें हमें त्रिविम चाक्षुकी का लाभ मिलता है, इससे हमारा दृष्टि क्षेत्र विस्तृत हो जाता है, इससे हम धुंधली चीज़ों को भी देख पाते हैं। क्या कहें, दोनों नेत्रों का सिर पर सामने की ओर स्थित होने का लाभ, ठीक। फिर देखें अगला, ठीक। तो यहीं से जो है हमारी क्लास, ठीक, आज समाप्त है। इसके बाद हम ठीक अगली क्लास में इसी के आगे इसी चैप्टर का अध्ययन करेंगे। Thanks class, thanks for watching this video.